आज 29 जुलाई है और 29 जुलाई से रिलेटेड सारे मोस्ट इम्पॉर्टेंट करंट अफेयर को हम लोग पढ़ेंगे और उससे जुड़े हुए तथ्यों को भी समझेंगे, तथा जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं वो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, विश्व हेपेटाइटिस दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व हेपेटाइटिस दिवस प्रत्येक वर्ष 28 जुलाई को मनाया जाता है। इसका उद्देश्य विश्व में हेपेटाइटिस की बीमारी के बारे में जागरूकता फैलाना है। इस दिन पर हेपेटाइटिस के निदान, रोकथाम व उपचार के बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए किया जाता है। इस साल का थीम क्या है? हेपेटाइटिस मुक्त भविष्य। यह दिवस 2010 से प्रतिवर्ष 28 जुलाई को मनाया जाता है। यह विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा चिन्हित आठ वैश्विक स्वास्थ्य अभियानों में से एक है। वायरल हेपेटाइटिस दिवस मनाने के लिए विश्व स्वास्थ्य संगठन ने मई 2010 में प्रस्ताव पारित किया था। यह दिवस 28 जुलाई को प्रोफेसर बरूच ब्लूमबर्ग के जन्म दिवस के कारण मनाया जाता है। प्रोफेसर बरूच ने हेपेटाइटिस बी के वायरस की खोज की थी। इसके लिए प्रोफेसर ब्लूमबर्ग को 1976 में औषधि श्रेणी में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। यानी यहाँ पर 28 जुलाई सही है ऑप्शन में। विश्व हेपेटाइटिस दिवस कब मनाया जाता है? तो 28 जुलाई को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किन किन देशों ने हांगकांग प्रत्यार्पण संधि को स्थगित कर दिया है? तो 28 जुलाई 2020 को चीन ने कनाडा, ब्रिटेन और ऑस्ट्रेलिया के साथ हांगकांग की प्रत्यार्पण संधियों को स्थगित करने की घोषणा की है। चीन ने हांगकांग में अपने नए सुरक्षा कानून के तहत निलंबन लाया है। कानून के अनुसार चीन ने हांगकांग के बाहरी मामले और रक्षा पर नियंत्रण प्राप्त कर लिया है। यहाँ पर प्रत्यार्पण समझेंगे कि प्रत्यार्पण क्या होता है। प्रत्यार्पण एक ऐसी कार्य है जिसके तहत एक अधिकार क्षेत्र किसी व्यक्ति को दोषी ठहराया जाता है जो किसी अन्य क्षेत्राधिकार में अपराध करने का आरोपी होता है। यह एक सहकारी कानून प्रवर्तन प्रक्रिया है जो संबंधित देशों के बीच की गई व्यवस्था पर निर्भर करता है। तो यहाँ पर ऑप्शन डी उपर्युक्त सभी है, यानी कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और ब्रिटेन जो है हांगकांग प्रत्यार्पण संधि को स्थगित कर दिए हैं, ये तीनों देश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में कुल बाघों की संख्या में से अकेले भारत में कुल कितने प्रतिशत बाघ रहते हैं? फिर से मैं क्वेश्चन दोहराता हूँ, विश्व में कुल बाघों की संख्या में से अकेले भारत में कुल कितने प्रतिशत बाघ रहते हैं? तो केंद्रीय पर्यावरण मंत्री श्री प्रकाश जावड़ेकर ने वैश्विक बाघ दिवस की पूर्व संध्या पर नई दिल्ली में बाघों की गणना पर एक विस्तृत रिपोर्ट जारी की है। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत में दुनिया की बाघों की कुल आबादी सत्तर प्रतिशत हिस्सा रहता है। वर्तमान में भारत में कुल दो हज़ार नौ सौ सड़सठ सिक्सटी सेवन बाघों की संख्या है। बाघ अभयारण्यों के बाहर भारत के कुल बाघों के लगभग तीस प्रतिशत बाघ रहते हैं। वर्तमान समय में भारत में पचास से अधिक बाघ अभयारण्य मौजूद हैं। बता दें कि 29 जुलाई को वैश्विक बाघ दिवस के रूप में मनाया जाता है, जिसका उद्देश्य बाघ संरक्षण पर लोगों के बीच जागरूकता पैदा करना और उनके प्रसार पर ध्यान आकर्षित करना है। किनके प्रसार पर? बाघों के प्रसार पर। तो यहाँ पर ऑप्शन सी सत्तर प्रतिशत बाघ जो है पूरे विश्व में भारत में पाए जाते हैं, ये ऑप्शन सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व प्राकृतिक संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो हर साल दुनिया भर में 28 जुलाई को विश्व प्राकृतिक संरक्षण दिवस मनाया जाता है। विश्व संरक्षण दिवस हर साल प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण करने के लिए सर्वोत्तम प्रयासों के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए यह दिवस अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मनाया जाता है। यानी यहाँ पर ऑप्शन बी 28 जुलाई जो है सही है। 28 जुलाई को ही विश्व प्राकृतिक संरक्षण दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्री ने केवीआईसी की किस योजना के तहत 100 इलेक्ट्रिक पहियों का वितरण किया है? तो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने केवीआईसी खादी और ग्रामोद्योग आयोग की कुम्हार सशक्तिकरण योजना के तहत 100 इलेक्ट्रिक कुम्हार पहियों का वितरण किया है। किसके तहत? कुम्हार सशक्तिकरण योजना के तहत। हाशिए पर स्थित कुम्हार समुदाय को ये इलेक्ट्रिक पावर व्हील आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत वितरण किए गए हैं। केवीआईसी की कुम्हार सशक्तिकरण योजना के तहत प्रशिक्षित कारीगरों को पहियों का वितरण किया गया था। केवीआईसी एक वैधानिक निकाय है जिसे 1956 में खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग अधिनियम के तहत स्थापित किया गया था। यह सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय के तहत काम करता है। तो इन चार ऑप्शनों में ऑप्शन बी कुम्हार सशक्तिकरण योजना सही है, यानी कुम्हार सशक्तिकरण योजना के तहत केंद्रीय गृह मंत्री ने 100 इलेक्ट्रिक पहियों का वितरण किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेंटानल में दुनिया की सबसे बड़ी उष्णकटिबंधीय आर्द्र भूमि की संख्या है। यह किस देश में स्थित है? कौन किस देश में स्थित है? पेंटानल। फिर से क्वेश्चन दोहराता हूँ, पेंटानल में दुनिया की सबसे बड़ी उष्णकटिबंधीय आर्द्र भूमि की संख्या है, यह किस देश में स्थित है? तो बता दें कि ब्राजील के पेंटानल में दुनिया की सबसे बड़ी उष्णकटिबंधीय आर्द्र भूमि की संख्या है। उपग्रह के आंकड़ों के अनुसार पेंटानल में आग की संख्या पिछले साल की समान अवधि की तुलना में 2020 में लगभग तीन गुना अधिक हुआ है। पेंटानल का विस्तार ब्राजील के पराग्वे और बोलिविया में है। यह जैव विविधता का प्रचुर भंडार है। यानी यहाँ पर ऑप्शन बी ब्राजील सही है। यह किस देश में है? यानी यह ब्राजील में है। पेंटानल में दुनिया की सबसे बड़ी उष्णकटिबंधीय आर्द्र भूमि की संख्या है, यह ब्राजील में स्थित है, यानी ऑप्शन बी यहाँ सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस दक्षिण भारतीय वैज्ञानिक को वानिकी में उत्कृष्ट अनुसंधान के लिए नेशनल अवार्ड्स ऑफ एक्सीलेंस प्रदान किया गया है? तो भारतीय वैज्ञानिक कन्नन सी एस वारियर को वानिकी में उत्कृष्ट अनुसंधान के लिए नेशनल अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस प्रदान किया गया है। यह पुरस्कार भारतीय वानिकी अनुसंधान और शिक्षा परिषद द्वारा गठित किया गया है, जो भारत में वानिकी अनुसंधान के लिए शीर्ष निकाय है। वैज्ञानिक कन्नन भारत में जैव विविधता संरक्षण में सर्वश्रेष्ठ शोध कार्य के लिए Indian association of angiosperm techno taxonomy द्वारा गठित रोला एस राव पुरस्कार से प्राप्तकर्ता भी हैं। यानी ये पुरस्कार ये प्राप्त कर चुके हैं। यानी इन चारों ऑप्शनों में option D Kannan C S Warriers जो है सही है। इन्हीं को जो है वानिकी में उत्कृष्ट अनुसंधान के लिए नेशनल अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस प्रदान किया गया है। ऑप्शन डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेयर टू ड्रीम चैलेंज प्रतियोगिता किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो रक्षा अनुसंधान विकास संगठन ने एक अभिनव प्रतियोगिता डेयर टू ड्रीम शुरू किया है। रक्षा अनुसंधान विकास संगठन मतलब डीआरडीओ ने प्रतियोगिता का शुभारंभ डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की पुण्यतिथि पर किया गया है। डेयर टू ड्रीम एक ओपन चैलेंज है जो देश में इनोवेटर्स और स्टार्टअप्स को बढ़ावा देती है। इससे उभरती प्रौद्योगिकी को बढ़ावा देने के लिए लॉन्च किया गया है। विजेताओं के लिए पुरस्कार राशि 10 लाख रुपए तक है। प्रतियोगिता का शुभारंभ रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह ने किया है।
27 जुलाई 2015 को भारतीय प्रबंधन संस्थान शिलांग में व्याख्यान देते समय कार्डियक अरेस्ट के कारण डॉक्टर कलाम, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का निधन हो गया था। कब निधन हुआ था? 27 जुलाई 2015 को। बता दें कि ओडिशा में राष्ट्रीय मिसाइल परीक्षण स्थल हुइकल द्वीप का नाम बदलकर सितंबर 2015 में अब्दुल कलाम कर दिया गया था। तो यहाँ पर ऑप्शन बी डीआरडीओ जो है सही है। डीआरडीओ के द्वारा डेयर टू ड्रीम चैलेंज प्रतियोगिता जो है लॉन्च किया गया है, जिसकी राशि जो है 10 लाख रुपए जो है इनामी राशि है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्यूनीशिया के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो हिचेम माचिची को ट्यूनीशिया के नए प्रधानमंत्री के तौर पर नियुक्त किया गया है। प्रधानमंत्री पद पर उनकी नियुक्ति एलिस फकफक के स्थान पर की गई है, जिन्होंने हाल ही में मतभेदों के चलते इस्तीफा दे दिया है। मचीची राष्ट्रपति सैयद के कानूनी सलाहकार भी पहले रह चुके हैं। किसके? राष्ट्रपति के, राष्ट्रपति जो सैयद हैं। यहाँ पर हम देखेंगे कि ट्यूनीशिया के राष्ट्रपति के सैयद हैं। राजधानी ट्यूनीशिया की ट्यूनिस है तथा मुद्रा ट्यूनीशियाई दिनार है। ये था आज का हमारा मोस्ट इम्पॉर्टेंट करंट अफेयर। हमारे इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक, शेयर और कमेंट करें तथा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।